हाँ जी हराम राम जी क्या हाल चाल आपके उमीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक हुगा पर दो लाख रुपे का जुरुमाना लगा है भारी जुरुमाना है क्या मामला है कोण सी बरती है यह आप जाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रही है नोलेश टीवी देशी ताव यूटूब चलंगो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइ पुराने वाली भरती है क्या है हरियाना पुलीस की जो पुराने वाली भरती है उस बरती के मैं बात कर रहा हूं पहली बात तो यह है तो ओर्ट केस नंबर है यह आपका CWP 11.590.2019 ठेक है जी इसमें क्या रुखा है पहले आपको याद ओगा सोश्योग्निमिक का राइटे हो और एज की भी Condition है तो उसको पांच नमबर दिये जाते हैं पहले क्या हुआ था सुरू-सुरू लोगों को एक condition पर भी number दे दिये, बहुत किसी का एक मतलब सिर्फ पापा expire थे तो उसको भी number दे दिये, कुछ में दोनों expire थे उनको भी ने दिये, तो यहां पर क्या हुआ, अप डाउन कर रखा था, किसी को number दे रखे थे, किसी को नहीं दे रखे थे, यह group D वर्ती से भी जुड़ा है मामला, जो पिछली group D की वर्ती है न, उससे भी जुड़ा हुआ मामला है, आप ध्यान देजीगा, मैं एक पर direct आपको यहां पर देखे, यह देखे, दो लाग रुपे है, वो अरियाना स्टाप सेलेक्शन कमिशन है, वो पे करेगा जुर्माने के रूप में, ठीक है, और अगली शुनुवाई इस केस की, एक मार्च 2030 को है, हुआ क्या था दोस्तो, तो इस केस में बहुत सारे लोगों को नंबर दे दिये, किसी को नहीं दिये, तो बहुत सारे लोगों नहीं केस कर दिया, इस चीज को लेकर, एच अससी ने बताया जार की, पहले गल्त जानकरी दी वहाँ पे कोर्ट में, और कुर्ट ने फिर दोबारा बोला कि चेर्मेन साब भी यहाँ पेश होने चीए, और जो सेक्टरी है, वो भी पेश होने चीए, और साथ में यी रिपोर्ट ले किया ये, ये डाटा ले किया है, तो आज बुलाया था उनको तो आज चेर्मेन साब तो पेस नहीं हुए लेकिन जो सेक्टरी साब हैं वो पहुंचे थे और वहाँ पर पता चला कि HSSC की तरफ से गलत तरीके से काम किया गया है उस मामले में या गलती हो रखे उस मामले में ये चीज कोर्ट के सामने आ गई ठीक है तो चेर्मेन HSSC ने ये बोला है कोर्ट ने बोल दिया कि वह HSSC पर दो लाख रुपे का जुरुमना है और अगली तार चुनवाई एक मार्च को होगी एक मार्च को चेर्मेन साब भी याँ पे आए चीज साब भी याँ पे आए और ढंक से अपना जो भी कहना चाहते हैं वो कहें इस बारे में ठीक है तो ये मामला है फादर लैस वाड़े जो बच्चे हैं उनके लिए ये गुरूप D की बरती से जुड़ा हुआ भी है और पुलीस के बरती से भी जुड़ा हुआ है ठीक है तो HSC पर कोरट केस हो गया है और यहाँ पे एक चीज और हो सकती है भाई जो मेल कॉनस्टेबल है ये दी कुछ भी दिक्कत हुई तो हो सकता है जो मेल कॉनस्टेबल बच्चे हैं जिनोंने already joining कर रखे तो उनको समश्या क्या पता जो इस मामले से जुड़े वे हैं इस मामले से जुड़े वे हैं तो हो सकता है HSC की गलती इनको भी बहुगतने पड़ जाए लेकिन ये कहा कि जब तक अगली सुनवाई नहीं होती है तब तक कोई ऐसा action ना लिया जाए जो बच्चे पहले join कर चुके हैं इससे rated उनको उनके साथ कुछ भी action ना लिया जाए ठीक है तो ये मामला है धन्यवाद भगवान कर आप सब एक आप समय सोग रहे है